लक्रो थाना गोम्ती नगर क्षेत्र में डॉक्टर हर्ष अग्रवाल की पतनी रुची अग्रवाल अपने दो बच्चों के साथ घर में थी गर में एक कारपेंटर लगबग दो मासे कारे कर रहा था पैसे की लेंदेन में कारपेंटर गुलफाम और रुची अगरवाल से कासुनी हो गई कासुनी इतनी बढ़ गई कि गुलफाम ने रुची अगरवाल पर हमला कर दिया जिसकी वज़ा से रुची अगरवाल की मौत हो गई और अपराधी मौके से फरार हो गया मौके पर भारी मात्रम में पुलिस फोर्स मौजूद गटना की बारीकी से जाच की जा रही है और बच्चों का बयान लेने में पुलिस असमर्थ हुई है आखिर क्यों पुलिस ने शवका पंचनामा करके पोस्टमाटम के लिए भेश दिया है अपराधी की तलाश जारी है पता चलता है कि एक व्यक्ति इनके हां जो काम करता था जिसका नाम गुल्फाम, पुतर रिईस, इसने इनके उपर चाकु सिहार किया है प्रात्मिक उप्चार ये बयातल उनको राम मनोर लोहyा ले जाया जाथा जहां बर कि इनको मृत्यभोषित कर दिया जाता है जो कि इनके द्वारा इंकार किया गया और यह अक्रोश में आ करके इसने इनके ऊपर वार किया जिसके कारण ही इनके मृत्ति हो गई है पुलीस टीम तद्काल हरकत में आती है फिल्ड यूनित को बिलाए जाता है वहां से जो साक्ष है कल्क किया जाते हैं तद्काल मौके से को रवाना कर दिया जाता है जो सम्भावित स्थान थे उन पर दभिश के लिए फल्सरूप इस व्यक्ति की अरेस्टिंग हो गई है यह मुलता पर पजिदीपूर ठाना ठाकुर गंज कर रहने वाला है इस व्यक्ति के अरेस्टिंग हो गई है इसको घंता से और की प्रक्रिया की जाएगी अभी जो हमारी इंवेस्टिगेशन है उसके हिसाब से यही पता चला है कि यह व्यक्ति नशे मेरा था था यह नशीला पदार्थ लेने का अधिता और यह अक्रोश में आकर के एक बहे की हमला किया है इसमें पर कितने वार की यह जिसने इसमें अ पर यह अपना बिजनिस करते हैं तबाग दुका है